Hello students, today we are going to understand the concept of zooming. आज हम Zooming के बारे में जानेंगे। आपने बेसिकली ध्यान दिया होगा कि जो है हम इमेज जब हमको होती है तो हम कंप्यूटर पे कुछ इस तरह से कर देते हैं तो जूम आउट हो जाता है, और ऐसे कर देते हैं जूम इन हो जाता है, मतलब इमेज बड़ी और छोटी हो जाती है। होता कैसे है बेसिकली, इसके पीछे की मैथमेटिक्स आज जानते हैं। तो सपोज ये जो फोर क्रॉस फोर की इमेज दी है, मान लीजिए ये इमेज है तो इसमें कुछ वैल्यूज लिखी हुई हैं, that is some pixel values है, कुछ भी हो सकती हैं। इसको हम जूम कर सकते हैं बाय टू कॉन्सेप्ट। एक तो बाय रेप्लिकेशन, ये मैं बताने जा रहा हूँ पहले आपको। रेप्लिकेट कर लीजिए पहले रोज को, यानी मतलब रोज को डुप्लीकेट कर दीजिए। तो देखिए वन टू थ्री फोर था तो मैंने दो बार लिख दिया, सेवन ट्वेल्व फोर्टीन टेन था ऐसे ही दो बार लिख दिया, ऐसे अगेन थर्ड वाली रो भी मैंने दो बार लिख दी है, यहाँ पे फोर्थ वाली रो भी दो बार लिख दी। ओके, देन जब ये हो जाता है तो हम रेप्लिकेट करते हैं कॉलम को। जब कॉलम को रेप्लिकेट करते हैं तो देखिएगा कॉलम की वैल्यूज जो है यहाँ पे आपकी जो रोज थी, ये वाली रो थी, ये अगेन लिख दिया मैंने दो बार, ऐसे ही दूसरी वाली जो रो थी वो भी दो बार लिख दी है, और फिर तीसरी, चौथी, पांचवी, इस तरह से हमने ये सारी रोज लिख दी है। ओके, तो ये कॉन्सेप्ट हुआ। क्या हुआ, जो फोर क्रॉस फोर की इमेज थी वो हमारी किस में कन्वर्ट हो गई, फोर एट क्रॉस एट में कन्वर्ट हो गई। इस तरह से आप, आप और भी ज़्यादा अपर लेवल पर जो है जूम कर सकते हैं। देन इसमें प्रॉब्लम क्या है, इसमें प्रॉब्लम यह है अगर हम इमेज को जूम करते हैं तो इसमें क्या होता है, उतने ही नंबर ऑफ पिक्सल्स बढ़ जाते हैं, यानी मतलब जो एक पार्ट से दूसरे पार्ट में जाने की जो उसके छोटे छोटी फीचर्स हैं वो नज़र नहीं आते, एज इट इज़ डुप्लीकेट हो जाते हैं। जबकि जब हम जूम करते हैं तो हम उसकी बारीकियों तक पहुंचने की कोशिश करते हैं कि उसके बीच में क्या होगा, यानी मतलब एक पार्ट से दूसरे पार्ट में किस तरह से चेंजेस आए हैं वो जान मिलते हैं। तो यहाँ पे ये रेप्लिकेशन का कॉन्सेप्ट फेल हो जाता है। तो इसके लिए क्या होता है, दूसरा कॉन्सेप्ट यूज होता है, that is the concept of interpolation. Interpolation क्या करता है, जस्ट दो वैल्यूज के बीच में आप एवरेज वैल्यू डाल दीजिए, बस वो काम बन जाएगा, मतलब उसकी तरफ बढ़ती हुई कुछ चीज। तो वैसे ही हमने फिर फोर क्रॉस फोर की इमेज ली, कुछ डेटा ले लिया, रोज को ही रेप्लिकेट करेंगे बट सेम वैल्यू से नहीं करेंगे। देखिए यहाँ पे हमने वन टू थ्री फोर लिखा है, फिर ये फोर सेवन आया है, आप इसको एम्प्टी छोड़ दीजिएगा थोड़ी देर के लिए। देन एक रो एम्प्टी छोड़ने के बाद फिर सेवन ट्वेल्व फोर्टीन टेन है, फिर एक एम्प्टी छोड़ दीजिएगा, फाइव सिक्स एंड फिर एक एम्प्टी नाइन वन। आप क्या करिएगा, वन और सेवन ये वैल्यूज हमारे पास थी, इन दोनों को ऐड करके डिवाइड बाई टू कर दीजिए, तो seven plus one eight divide by two four, तो ऐसे ही twelve plus two divide by seven, twelve plus two divide by two, twelve और टू कितना होता है फोर्टीन, फोर्टीन डिवाइड बाई टू क्या होता है सेवन। ऐसे ही fourteen plus three means seventeen, seventeen divide by two eight point five. इसी तरह से सारी वैल्यूज आ जाएंगी। अच्छा, ऐसे करते करते आप सारी वैल्यूज फिल कर देंगे, लेकिन आखिरी वैल्यूज में आप नाइन को किससे ऐड करें, तो कुछ नहीं है, इसलिए nine plus zero divide by two तो फोर पॉइंट फाइव, ऐसे ही आप ये कर देंगे। नाउ सिमिलर कॉन्सेप्ट आप लगाएंगे कॉलम पे, मतलब कॉलम में क्या होगा, आप एक कॉलम एज इट इज लिख दीजिए, एक कॉलम एम्प्टी छोड़ दीजिएगा, देन अगेन लिख दीजिए, देन एम्प्टी छोड़ दीजिए, ऐसे लिखते चले जाइए। उसके बाद पहली वैल्यू और दूसरी वैल्यूज को ऐड करके डिवाइड बाई टू कर दीजिए, ऐसे ही सब करते जाएंगे आप ये पूरा। देन आखिरी वाले में फिर वही करना होगा, four plus zero divide by two. Okay, तो ये जो है इंटरपोलेशन कॉन्सेप्ट, यानी मतलब एक पार्ट से दूसरे पार्ट का पहुंचने के लिए जब आप जूम आउट कर, जूम आउट करेंगे तो आपको एग्जैक्ट पैचेस नहीं दिखेंगे, आपको वहां तक पहुंचने के बीच की मिडल वैल्यूज दिख जाएंगी। तो ये कॉन्सेप्ट जो दो हमने डिस्कस किए हैं ये यूज होते हैं इमेज की Zooming में। फर्स्ट है रेप्लिकेशन है, दूसरा है interpolation. If you have any doubt in this, please uh, mail me and I will try to resolve your issue. Thank you.